हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E thirteen Android mobile phone में आप जो है फ़ोन ringtone सेटिंग को डिसेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये फ़ोन ringtone सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सेटिंग पेज में नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको साउंड का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड पे सिलेक्ट करना है। अब इसके बाद आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको फ़ोन ringtone का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। फ़ोन ringtone पे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको फ़ोन ringtone का एक छोटा सा पेज आएगा, ठीक है। इस पेज को आपको नीचे की साइड स्क्रॉल करना है, ठीक है, इस तरीके से। तो आपको सबसे ऊपर ये फर्स्ट ऑप्शन मिल जाएगा नोन का, नोन पे आप सिलेक्ट कीजिए, नोन के सामने वाले सर्कल पे टिक मार्क लग जाएगा। इसके बाद आपको इसे सबसे नीचे ओके के बटन पे आपको प्रेस करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हैं फ़ोन ringtone के नीचे नोन लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। यानी कि आपकी जो फ़ोन ringtone सेटिंग है ये आपकी डिसेबल हो चुकी है, ठीक है। अभी सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद काम कैसे करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि फ़ोन ringtone सेटिंग को आप डिसेबल कर देंगे तो आपका कोई भी साउंड क्रिएट नहीं होगा इनकमिंग कॉल आने पर। मैं आपको बताता हूँ कि जब भी कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा तो आपके मोबाइल फ़ोन में से एक नॉर्मल सा साउंड क्रिएट होगा, ठीक है। नॉर्मल सा क्या मतलब साउंड क्रिएट होगा, लेकिन वो वही साउंड क्रिएट होगा जो कि आपके मोबाइल फ़ोन की डिफ़ॉल्ट सिस्टम के अकॉर्डिंग जो आपके मोबाइल सिस्टम में जो है सेट हो रखी होती है, ठीक है, वो वाला साउंड क्रिएट करेगा। हो सकता है आपका मोबाइल फ़ोन इनकमिंग कॉल वाले का नंबर या नाम आपको बोल के बताए, ठीक है, ऐसा हो सकता है। नहीं तो आपको जो है ये जो फ़ोन ringtone का जो पेज होता है इसमें काफ़ी सारी जो ये ringtone दे रखी है, इनमें से ringtone का कोई भी साउंड क्रिएट नहीं करेगा आपका फ़ोन इनकमिंग कॉल आने पे। वो जो है एक नॉर्मल सा साउंड क्रिएट करेगा। हो सकता है आपका फ़ोन जो है, मैंने आपको बता दिया कि इनकमिंग कॉल आने वाले का नाम पढ़ के आपको बताए, ठीक है, या तो फिर वो नंबर पढ़ के बताएगा, ठीक है। तो इस तरीके से तो ये सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद आप इसे यूज़ ज़रूर करके देखिए, तब आपको पता चलेगा। ऐसा नहीं है कि आपने जो है फ़ोन ringtone सेटिंग को डिसेबल कर दिया है तो इसमें से कोई भी साउंड क्रिएट नहीं होगा, साउंड आएगा, ठीक है।